आप सभी का हमारे चैनल लर्निंग UNIVERSE में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन द्वारा जारी CLASS-9 की ENGLISH सब्जेक्ट की WORKSHEET नंबर 52 को सॉल्व करेंगे, जो कि 10 नवंबर के लिए है। आज का जो आपका टॉपिक है, इसमें आपके लिए एक पैराग्राफ दिया गया है। ये पैराग्राफ आपका जो चैप्टर My Childhood है, जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट थे ए पी जे अब्दुल कलाम, उनसे रिलेटेड है। तो उसका एक पैराग्राफ दिया गया है, उसको पढ़ के उससे रिलेटेड कुछ नीचे क्वेश्चंस हैं, हमें उसको सॉल्व करने हैं। तो चलिए सीधा हम पैराग्राफ को पढ़ते हैं और इसको समझते हैं कि इसमें क्या, उनके बारे में क्या चीज़ें बताई गई हैं, और इसी के बेस पे नीचे जो प्रश्न दिए गए हैं, ऑप्शंस दिए गए हैं, उन्हें हमें करेक्ट ऑप्शन को चुनना है। Read the extract taken from the chapter. Chapter से ये जो ये पैराग्राफ या एक्सट्रैक्ट है, हिस्सा है, इसको पढ़िए and answer the question that follow. और इसके बाद जो क्वेश्चन है उनका आपको उत्तर देना है। Every child is born with some inherited characteristic into a specific socio economic and emotional environment. Every child is born with some inherited characteristic. प्रत्येक बच्चा जो है कुछ न कुछ कैरेक्टरिस्टिक मतलब होता है विशेषताएं, कि जो बच्चा है, कोई भी बच्चा जो पैदा होता है वो एक विशेष कैरेक्टरिस्टिक विशेषता के साथ अनुवांशिक, इनहेरिटेड मतलब होता है अनुवांशिक विशेषताओं के साथ पैदा होता है। Into a specific socio economic, एक विशेष सामाजिक, आर्थिक एंड इमोशनल इन्वायरमेंट और भावात्मक वातावरण में पैदा होता है। And trained in certain way, और उसे कुछ ऐसे by the figure of authority, उस समाज के जो लोग होते हैं उनके द्वारा कुछ सर्टेन वे, एक निश्चित तरीके से ट्रेन किया जाता है। कहने का मतलब ये है कि कोई भी बच्चा जिस समाज में पैदा होता है उसका सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्या है, इमोशनल इन्वायरमेंट क्या है, और वहाँ समाज की जो अथॉरिटीज़ हैं, मतलब समाज में कुछ न कुछ शक्तियाँ होती हैं जो हमको सिखाती हैं बहुत सारी चीज़ें। परिवार है, विद्यालय है, पड़ोस है, मित्र मंडली है, धर्म है, ये सब चीज़ें हैं जो ऐसी अथॉरिटीज़ हैं समाज की जो बच्चों के ऊपर प्रभाव डालती हैं। उन्हीं हिसाब से बच्चे एक दो अपने आप को समाज में ट्रेन करते हैं। I inherited honesty and self discipline from my father. मुझे ईमानदारी और सेल्फ डिसिप्लिन, आत्म अनुशासन जो है अपने पिता से मिला। फ्रॉम माय मदर, अपनी माताजी से। I inherited faith in goodness and deep kindness. मैंने, मुझे डीप काइंडनेस यानी, अ, क्या बोलते हैं कि दयालुता एंड गुडनेस और अच्छाई अपनी माता से मिली। And so did my three brothers and sister, और इसी प्रकार से मेरे तीन भाई और बहनों ने भी मेरे माता पिता से कुछ न कुछ विशेषताएं ग्रहण की, quality. I had three close friends from my childhood. मेरे बचपन के मेरे तीन मित्र थे, क्लोज मित्र थे। क्या था?
रामंद शास्त्री, अरविंदम एंड शिव प्रकाशन, ये तीन जो ए पी अब्दुल कलाम हैं उनके तीन फ्रेंड्स थे। All these boys were from orthodox Hindu family, Brahmin family. ये सभी एक ऑर्थोडॉक्स पारंपरिक हिंदू ब्राह्मण परिवार से थे। As childrens none of us ever felt any difference among ourself because of our religion. एक मतलब अपने बच्चे, जब हम बच्चे थे तो अपने धर्म को लेके हम लोगों ने कभी अपने आप में कोई डिफरेंस यानी कोई भेदभाव हमारे में विभिन्नता नहीं महसूस की कि मैं मुसलमान हूँ, वो दोनों हिंदू हैं, तो कैसा कभी भी भेद हम लोगों में नहीं रहा। डिफरेंस एंड अपब्रिंगिंग, अपब्रिंगिंग मतलब पालन पोषण, तो ना हमें अपने पालन पोषण में और ना तो हमें धर्म से लेके कोई भी विभिन्नता नहीं हमें महसूस हुई। इनफैक्ट वास्तव में Ramanand Shastri was the son of Pakshi Lakshmana Shastri, the high priest of the Rameswaram temple. वो कह रहे थे जो रामदास शास्त्री था वो, अ, रामेश्वरम के जो टेम्पल था उसके जो सबसे बड़े पुजारी थे लक्ष्मणा शास्त्री, उनका क्या था, बेटा था। Later he took over the priesthood of the Rameswaram temple from his father. अपने पिताजी के बाद वो रामेश्वरम टेम्पल का प्रीस्टहुड यानी वो पुजारी हो गया। Arvindam went in the business arranging transport and visiting pilgrim. Arvindam जो है ट्रांसपोर्ट बिजनेस में आ गया, मतलब जो पिलग्रिम्स यानी जो लोग तीर्थ यात्राओं पर लोगों को ले जाते हैं तो उस, अ, ट्रांसपोर्ट बिजनेस में अरेंज में आ गया। शिव प्रकाशन जो है क्या हो गया, become a catering contractor in southern railway. दक्षिण रेलवे में शिव प्रकाशन कैटरिंग कॉन्ट्रैक्टर हो गया। ये पूरा पैराग्राफ है, यानी कि किस सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड में पैदा हुए A P J Abdul Kalam, what he inherited from his father and his mother and as well as his, uh, brothers and sister, whatever inherited from his father, what qualities they get from their father and, uh, mother, you can say parents, and who were the three friends of APJ Abdul Kalam, from where, which background they were, ये सारी चीज़ें हमने इसमें पढ़ी। अब हम इसके क्वेश्चंस पे आते हैं। The boy had distant friendship गलत है, वन साइडेड गलत है, कैजुअल नहीं, ट्रेजर्ड फ्रेंडशिप। ट्रेजर मतलब एक, मतलब ये ट्रेजर मतलब था खजाना, तो यहाँ खजाने से मतलब होता है उसकी एक काफ़ी ही बहुमूल्य, अ, और बहुत ही गाढ़ी दोस्ती थी। What is the central idea of the given extract? ये जो एक्सट्रैक्ट यानी ये जो अंश दिया गया है पैरा चैप्टर का, इसकी मूल थीम क्या है? तो इसकी मूल थीम हम पढ़ते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन है। Everything depends on upbringing. Leo Tolstoy कहते हैं कि हर चीज़ जो डिपेंड करती है हम कैसे अपब्रिंगिंग मतलब पालन पोषण पे डिपेंड करती है। बहुत सही है कि जैसे समाज में हम पैदा होते हैं, जैसा हमारा पालन पोषण होता है उसी हिसाब से हम बनते हैं। तो ए पी जे अब्दुल कलाम का पालन पोषण कैसे फैमिली में हुआ, उनके फ्रेंड्स क्या थे और उनका आसपास का पड़ोस क्या था, वो उनके ऊपर ज़्यादा प्रभावशाली रहा।
Discipline in the bridge between goals and account accomplishment. Discipline जो है, अ, क्या बोलते हैं कि आपका जो लक्ष्य है और उसकी पूर्णता दोनों के बीच में एक पुल का काम करता है। जिम रॉन का ये कथन है। Many people will walk in the out of your life but only two friends will leave footprints in your heart. बहुत सारे लोग आपकी ज़िंदगी में आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन जो ट्रू फ्रेंड्स होते हैं वो फुटप्रिंट इन योर हार्ट आपके दिल में अपने निशान छोड़ जाते हैं। एलेनॉर रूजवेल्ट का यह कथन है। The mystical bond of brotherhood makes all man brothers. Thomas Carlyle का कहने का मतलब जो ब्रदरहुड भाईचारे का जो एक बॉन्ड है, जो बंधन है, ये लोगों को क्या करता है, एक दूसरे को, सभी मानवों को भाई बना देता है, सबके अंदर भाईचारा ला देता है। तो अब भाईचारे की और ये सब कुछ नहीं, इसका जो सो आंसर है ये है everything depends on the upbringing. क्योंकि जो ऊपर का पैराग्राफ दिया गया है इसमें आपको बताया गया है कि उनकी अपब्रिंगिंग कैसी हुई, यानी कैसे वो पले बढ़े, किस परिवार में थे और उन्हें क्या-क्या क्वालिटीज अपने माता-पिता से मिली है। तो ये दूसरा जो आपका क्वेश्चन था उसका पहला जो है वो ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है आप फर्स्ट ऑप्शन सही। थर्ड में क्या है, the extract uses a phrase figure of authority. इस एक्सट्रैक्ट में आप देखेंगे ऊपर एक फिगर ऑफ अथॉरिटी एक फ्रेज यूज हुआ है। Which are the following expression is the incorrect with the respect of the word figure. जो फिगर वर्ड है इसके रिस्पेक्ट में चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो which one is incorrect, कौन इनकरेक्ट है। तो फिगर मतलब चिन्ह भी होता है, शेप भी होता है, नंबर भी फिगर को बोलते हैं, मिस इंटरप्रीट ये नहीं होगा। तो your third answer is correct. Choose the option that list the set of statement that is true according to the given extract. ऊपर जो अंश दिया गया है पर आप, आ, वो, आ, गद्यांश दिया गया है उसको पढ़ के इसमें जो कौन से जो सेट है आंसर विकल्प के वो सही है। तो अब हम इसको यहीं से पढ़ के पता करते हैं। I inherited faith in goodness from my, uh, from his mother, correct है। उन्होंने अपनी माता जी से उनको क्या क्या मिला था, faith in goodness and kindness, ये था। His sister inherited honesty from her mother, ये रॉन्ग है क्योंकि ऑनेस्टी उन लोगों ने अपने फादर से ली थी, रॉन्ग है। He and his sibling inherited no quality from parents, wrong. उन्होंने वो और उनके जो सिबलिंग्स यानी उनके भाई बहन थे उन्होंने अपने माता पिता से कोई क्वालिटी नहीं इनहेरिटेड की पाई, ये भी गलत है। तो पहला और फोर्थ आपका आंसर सी हो गया।
Pick the option correct that correctly classifies fact F and opinion O of the student below. आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से चारों ऑप्शन को चार ऑप्शन नीचे दिए गए हैं, इनमें से कौन सा, चार में से कौन सा फैक्ट है और कौन सा ओपिनियन है, इनके सेट नीचे बना के दिया गया है, आपको इसको पता करना है। तो फैक्ट क्या होता है, जो चीज़ें पहले बताई जा चुकी हैं या, अ, मौजूद हैं। ओपिनियन उस फैक्ट के हिसाब से हम जो विचार बनाते हैं उसे ओपिनियन कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम कह दें कि उसने सौ रन बनाया, तो ये तो फैक्ट है। अब हम कह सकते हैं उसके सौ रन बनाया तो उसकी टीम मैच जीत सकती है, ये हमारा ओपिनियन हो गया, समझ गए। उसकी टीम मैच नहीं भी जीत सकती है क्योंकि दूसरी टीम के बल्लेबाज भी बहुत तगड़े हैं, ये भी हमारा ओपिनियन हो गया। यानी ये तो तथ्य है ये चीज़ें, लेकिन ये हम ओपिनियन दे रहे हैं इस तथ्य के हिसाब से। तो चलिए चलते हैं, इसमें सीखते हैं क्या है। The children could have chosen some different profession, is not it. बच्चों ने अपना कुछ अलग प्रोफेशन चुना होता, क्या ऐसा नहीं है? हाँ, लेकिन ये फैक्ट नहीं, ये ओपिनियन है। उन बच्चों ने जो अपना ओपिनियन ऊपर फैक्ट दिया गया है, उन्होंने क्या क्या चुना, ये करा कुछ अलग चुन सकते थे, तो ये ओपिनियन हो गया, यानी ओ हो गया। The children never felt they were different from each other, ये फैक्ट है क्योंकि दिया गया है, बच्चों ने फील किया, यानी A P J Abdul Kalam and his, his three close friends never felt any difference between them, तो ये फैक्ट हो गया, ये एफ हो गया। I think मतलब सोचने का मतलब यहाँ पे जब वो विचार कर रहा है तो ये अपने आप ओपिनियन हो गया। Well this is the reason India has unity in diversity, और यही कारण है कि भारत में यूनिटी में डाइवर्सिटी है, ये भी क्या हो गया आपका ओपिनियन हो गया। तो अब देखिए बी में देखिए फैक्ट में टू है और बाकी वन थ्री फोर आपके ओपिनियन है, तो ये आपका सॉरी आपका जो बी है वो क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। तो ये आज आपकी वर्कशीट हो गई बच्चों। आशा है आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी। आपको और भी कुछ अगर चीज़ें नहीं समझ में आई है तो आप वीडियो को दोबारा देखिएगा, स्किप ना करिएगा। बहुत ऐसे ही आपके को-, जो क्वेश्चंस हैं, हो सकता है कुछ इनोवेटिव टाइप के आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएँ, तो इस तरह के क्वेश्चन भी सॉल्व करने का प्रयास करिए। एक बार में ना समझ में आए दोबारा देखिए, और जो चीज़ें ना समझ में आए आप कमेंट बॉक्स में आके हमसे पूछें और अपने, अ, वर्क करके वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से उसे चेक कराएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।